है आज तो मेरी खुशी की इंतहा हो गई है और क्यों हो गई है ये आगे चल के आपको पता चलेगा। बिल्कुल आप लोगों ने अभी से ही कमेंट्स कर देना है स्टार्टिंग में कि अंकल आ गए हैं, चौधरी साहब आ गए हैं, हमें पता है। तो चलो देखो फिर आज मैं देखती हूँ कि आपका गैस क्या कहता है। व्यूअर्स, आज चौधरी साहब घर आए थे। यहाँ पर मैं पुराने घर में हूँ, काफ़ी दिनों से मैं इधर ही रह रही हूँ। जैसे कि आप लोगों ने देखा, जैसे कि मैं लाहौर से आई तो मैं यहाँ पर ही हूँ और उनके आने की मुझे खुशी भी काफ़ी है। काफ़ी उन्होंने मुझे मनाने की कोशिश की और फिर मैं मानी या फिर नहीं मानी, क्या हुआ वो मैं आपको आगे चल के बताती हूँ। और कौन मनाता रहा, वो मनाते रहे या मैं मनाती रही, आप लोग गैस करें, आप बताएं मुझे कमेंट सेक्शन में जल्दी जल्दी कि उन्होंने मुझे मनाया या फिर मैंने उनको मनाया, क्योंकि मैं तो फाइनली आपको बताने वाली हूँ, उसके लिए तो थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। वेट तो बनता है ना, ऐसे कैसे इतनी जल्दी मैं आप लोगों को बता दूँ। तो चलें देखें व्लॉग को एंड तक, आप सबको बहुत मज़ा आएगा। उससे पहले कुछ स्पेशल है आप सबकी फरमाइश पे, वो देख लें और उसके बाद आज हम आपको चौधरी साहब से मिलवाएंगे, यानी मैं बताऊंगी तो समझ लेना कि आपने भी उनसे मिल लिया है। ऐसा ही है ना, मैं मिली आप मिले, एक ही बात है, ठीक है कि नहीं? और बताएं मैं फेस से खुश लग रही हूँ कि नहीं लग रही? हम्म, मैं तो लग रही हूँ, मैं खुश हूँ। खुश हूँ ना नवीद? <laughs> अजीम बताएगा कि मैं खुश हूँ कि नहीं। अजीम मैं खुश हूँ आज ना, अजीम नाराज ही रहता है हर वक्त। तो चलें जी आपको बताते हैं फिर। आज हमारी फेवरेट डिश बन रही है, आज मच्छी बनेगी, उसको हम कैसे खाएंगे देखना। कांटे भी खा को जाएंगे। नवीद तो कांटे भी खा जाता, मैं तो कांटे निकाल लूंगी, नवीद तो कांटे भी खा जाता, देखना जरा यार कैसे खाता है। <laughs> जी जनाब, तो कुछ व्यूअर्स की रिक्वायरमेंट आज हम पूरी करने वाले हैं। आज मेरी अम्मी एक रेसिपी बनाएगी बहुत सिंपल और सादा तरीके से, और आप लोग भी ऐसे बना सकते हैं। थंबनेल से तो पता चल ही जाता है, तो अम्मी से भी आपको मिलवाते हैं। और रेसिपी अम्मी क्या बना रही, बस कोई ये ना कहे कि भाई अम्मी बनाती आप क्यों नहीं बनाती। अम्मी की ज़बानी सुन लेना कि मैं क्यों नहीं बनाती और अम्मी क्यों बनाती है। तो व्लॉग का कर लेते हैं स्टार्ट। अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब? ठीक है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। Welcome back to my channel. आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल bebo ki Roshni. तो आए आपको अम्मी से मिलवाते हैं।
हाँ जी,
सलाम दुआ कर लो।
सलाम अलैकुम।
ਅੰਮੀ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਤੇਰੀ ਅੰਮੀ ਹਾਂਡੀ ਕਿਉਂ ਪਕਾਉਂਦੀ, ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਪਕਾਉਂਦੀ?
ਮੈਂ ਹਾਂਡੀ ਆਪਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੀ ਖਾਣੀ, ਆਪਦੇ ਹੱਥ ਦੀ ਖਾਣੀ, ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦੀ ਪਸੰਦ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, ਨਾ ਵਿੱਚ ਲੂਣ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਮਿਰਚ ਹੁੰਦੀ।
ਆਪਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੀ ਹਾਂਡੀ ਪਕਾਣੀ।
ਹਾਂ, ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਆਪਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੀ ਖਾਧੀ, ਪੇਕਿਆਂ ਦੇ ਘਰ ਵੀ ਤੇ ਸਹੁਰਿਆਂ ਦੇ ਘਰ ਵੀ, ਆਪਦੇ ਘਰ ਵੀ।
ਅੱਛਾ, ਤੇ ਆਪਦੇ ਘਰ ਵੀ।
ਤੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਇੱਥੇ ਵੀ ਆਪਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੀ ਪਕਾਣੀ ਆ, ਲਾਹੌਰ ਵੀ ਮੈਂ ਜਾਵਾਂ ਤੇ ਆਪਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੀ ਪਕਾਣੀ।
ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਜਦੋਂ ਲਾਹੌਰ ਜਾਣੀ ਉਦੋਂ ਹਾਂਡੀ ਆਪ ਪਕਾਣੀ, ਨੂੰਹਾਂ ਨਹੀਂ ਪਕਾਉਂਦੀਆਂ।
ਪਸੰਦ ਪਕਾ ਲੈਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਪਰ ਇੱਕ ਇੱਕ ਹੀ ਨੂੰਹ ਜਰਾ ਉਹ ਸਹੀ ਪਕਾਉਂਦੀ ਸੂਰਾਂ, ਬਾਕੀ ਦੀਆਂ ਦੂਜੀਆਂ ਛਾਣ ਬੂਰਾ ਹੀ ਨੇ। ਹਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਸਹੀ ਪੱਕਦੀਆਂ ਆਂਡੀਆਂ। ਕਿਸੇ ਦਾ ਥੋਮ ਕੱਚਾ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਗੰਢੇ ਕੱਚੇ ਨੇ।
बेबे गेट खोल दे पकानी।
ਹਾਂ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਥੋਮ ਕੱਚਾ, ਕਿਸੇ ਦੇ ਗੰਢੇ ਕੱਚੇ ਨੇ, ਕਿਸੇ ਦੀ ਮਿਰਚ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਵਿੱਚ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਲੂਣ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਬੰਦਾ ਖਾਵੇ ਕੀ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਆਂਡੀਆਂ? ਮੈਂ ਐਵੇਂ ਪਕਾਵਾਂ ਦੀ ਮੱਛੀ ਤੇ ਵੇਖੀ ਜੇ ਹੱਥ ਨਾ ਵੱਢ ਵੱਢ ਲੋਕੀ ਖਾ ਜਾਣ ਤਾਂ। ਆ ਜਿਹੜੇ ਬੈਠੇ ਮਜ਼ੇ ਦੀ ਬੜੀ ਆ ਵੇਖੀ ਖਾਂਦੇ ਨੀ ਦੀ ਪੱਪੂ ਆ ਜੀਮ
ਮਜ਼ੇ ਦੀ ਪੱਕੇਗੀ। ਅੱਛਾ, ਖਾਣ ਵਾਲੇ ਐ ਬੈਠੇ ਨੇ। ਕੀ ਇਹਨੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਿਹਾ ਅੱਜ ਪਕਾਓ ਬੇਬੇ ਨੂੰ?
ਆ ਵੱਡਾ ਮੂੰਹ ਆ
मछली।
ਮੱਛੀ
मच्छी।
ਕੀ ਜ਼ੀਮ?
मच्छी।
ਤੇ ਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਤਾਂ ਕੀਤਾ ਨਹੀਂ।
ਕਰ ਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਜੀ।
सलाम अलैकुम।
ਹਾਂ, ਮੱਛੀ ਆਨੇ ਖਾਣੀ।
आज जीम ने और नवीद ने अपनी दादो को कहा कि हमें मच्छी पका के दो, तो दादो यहाँ पर बिल्कुल रेडी बैठी है।
ਹਾਂ
ये चूल्हा जला के और अम्मी पीढ़ी के ऊपर बैठी है। यहाँ पे अम्मी ने प्याज कट कर लिया है और मच्छी को अच्छी तरह से धो धा के रखा है। और ये पतीली है जिसमें अम्मी ने मच्छी पकानी है। और अभी अदरक लहसुन कूट रहे हो, अदरक लहसुन कूटना है, उसके बाद शुरू करना है, हैं?
ਹਾਂ, ਉੱਠ ਕੇ ਪਾਓ। ਹਾਂ, ਸਹੀ ਪਾਓ।
अच्छा, तो बिल्कुल अम्मी मेरी रेडी है जी फिश बनाने के लिए। और अम्मी पंजाबी में बोलती है, आप लोगों ने सुन लिया, अम्मी को किसी के हाथ का खाना पसंद नहीं <laughs> किसी के हाथ का जैसा भी पका दो, मतलब अम्मी अपने हिसाब से पकाती है ना। तो अम्मी को गरम मसाले पसंद है खाने में, ना ही फालतू कोई भी चीज़ें। सिंपल और सादा आज बनाएगी, आप लोग देख लेना। और अम्मी ने मेरी भाभियों के बारे में क्या बोला, एक उसने कहा थोड़ा सा सही बनाती है <laughs> नवीद की मामा, क्यों नवीद, और दूसरी का उसने कहा छान बुरा। <laughs> ओए सुन लो सुन लो सुन लो, अम्मी की कह रही है ਤੁਹਾਨੂੰ। <laughs> और मेरी अम्मी की रिश्तेदार है, मेरी अम्मी की बहू है, वो किसी चीज़ का बुरा नहीं मानती और उनको पता है कि अम्मी को खाना नहीं उनका पसंद। <laughs> ठीक है, क्योंकि अम्मी जो है ना, क्योंकि वो कोई गरम मसाला हांडी में डाल, आपको पता है कि आजकल हर कोई अपने हिसाब से खाता है और अम्मी अपने हिसाब से खाती है। जब अम्मी लाहौर जाती है, इनकी बहुओं की भी मौजें हो जाती हैं, क्योंकि वहाँ पर अम्मी कहती पीछे हो जाओ हांडी मैं आपे ही पकावांगी, <laughs> तो वो कहती है चंगा होया है। बल्कि वो चाहती हैं कि अम्मी इधर ही रहे, कम से कम अम्मी हांडी तो बना लेती, पर अम्मी कहती है कि नहीं, मैंने तो इधर ही रहना, अम्मी को मेरे साथ रहना अच्छा लगता है, मेरे साथ रहना अम्मी बहुत खुश रहती है, क्योंकि यहाँ पर अम्मी टोटली अपनी मर्जी से रहती है और वहाँ पर भी मर्जी से रहती है, लेकिन पता नहीं क्यों अम्मी को मेरे साथ ही लगन है ज़्यादा। अम्मी मेरे नाल ज़्यादा लगन है।
ਲਗਨ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਹੀ ਹੈ, ਪਰ ਖੁੱਲਾ ਖਰਚਾ ਮਿਲੇ, ਜਾ ਸਬਜ਼ੀ ਲੈ ਜਾ, ਸ਼ੈ ਲੈ ਆ, ਤੇ ਉਹ
हाँ, एक मिनट ਤੁਹਾਨੂੰ बताने, आपको बताते अम्मी क्या क्या अम्मी।
ਖੁੱਲਾ ਇੱਥੇ ਮਿਲਦਾ ਨਾ ਪੈਸਾ ਟਕਾ ਵੀ ਜਾ ਆਪਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੀ ਸ਼ੈ ਲੈ, ਆਪਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੀ ਲਿਆ ਕੇ ਪਕਾਉਣੀ, ਮਰਜ਼ੀ ਦੀ ਜਾਣਾ ਹੈ ਬਾਹਰ। ਤੇ ਉੱਥੇ ਅਗਲੀਆਂ ਨੇ ਆਪ ਲਿਆ ਕੇ ਦੇਣੀ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਆਪਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੀ ਲਿਆਉਣੀ, ਪੱਕੇ ਪੱਕੇ ਨਾ ਪੱਕੇ ਤੇ ਨਾ ਸਹੀ।
हाँ
ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਰਹੀਦਾ, ਇੱਥੇ ਪੈਸੇ ਮਿਲਦੇ ਨੇ ਭਾਈ, ਪੈਸੇ ਦੀ ਖੇਡ ਹੈ।
अच्छा।
ਹਾਂ, ਆਹ ਪੱਲੂ ਪੱਲੇ ਬੱਧੇ ਜੇ ਪੈਸੇ ਆ, ਮੈਂ ਪੱਲੂ ਪੱਲੇ ਬੰਨ੍ਹਦੀ ਜੇ ਪੈਸੇ ਆ, ਵੇਖ ਲਓ।
अम्मी ऐसे पैसे
ਆਹ ਵੇ
चलो कितना कितना दस
बांध के, ये देखो अम्मी कैसे बांध के पैसे पास रखती है, ये देख।
ਤੇ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਪੈਸੇ ਖੋਲ੍ਹੇ ਇਸ ਪੱਲੂ ਚੋਂ, ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਲੋਕੀ ਮੈਨੂੰ ਆਂਹਦੇ ਨੇ ਆ ਤੇਰਾ ਲੀੜਾ ਲਾ ਕੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਭੱਜ ਜਾਣਾ ਮੈਂ ਨਾ ਮੇਰਾ ਲੀੜਾ ਨਹੀਂ ਕੋਲ ਆਂਦਾ।
मैं खोल
मेरी अम्मी ने ये कहा है, मैं उर्दू में बता दूं कि भाई यहाँ पर जो है पैसे मुझे मिलते हैं, अम्मी अपनी मर्जी से सब कुछ लेके आती। वहाँ पर अम्मी कह रही कि वो लोग अपनी मर्जी से चीज़ें ला के देते हैं, मैं पका भी लूँ तो मतलब यहाँ पर ये है कि अम्मी, हम कभी भी हमारी चॉइस पे खाना नहीं पकता, अम्मी की चॉइस पे खाना पकता है। हमें अगर कोई चीज़ पसंद है तो हम बाहर जाके खा लेते हैं, नहीं तो फिर हम दो चीज़ें पकवा लेते हैं कि अम्मी को ये पसंद है तो वो भी पकना चाहिए और हमें क्या पसंद है वो भी पकना चाहिए। लेकिन ज़्यादातर जो है ना अम्मी की पसंद के साथ सब एग्री करते हैं। असद, मैं, खान, नवीद, अजीम, सारे हम अम्मी की पसंद के साथ एग्री करते हैं। और अगर असद को वो कद्दू वगैरह, मूलियाँ वगैरह, उसको शलजम वगैरह नहीं पसंद है तो जिस दिन वो पकते हैं वो कोई ना कोई चीज़ बाहर से मंगाता है, खा लेता है। मुझे तो ये सारी चीज़ें पसंद है। और आज अम्मी के हाथ की फ़िश साथ साथ, ओए ना करो, अम्मी के साथ काफ़ी सारी बातें भी आप लोगों की करवा दी, ठीक है। और अम्मी कह रही थी कि मैंने सारी ज़िंदगी अपने ये दुपट्टे के पल्ले में पैसे बांध के रखे हैं और आज तक मेरे पैसे चोरी नहीं हुए। अक्सर बच्चे मुझे मजाक करते हैं कि दुपट्टा छीन के भाग जाएंगे, दादी का इसमें काफ़ी पैसे हैं। तो अम्मी कहती कि जब छीनोगे फिर पता चलेगा। मतलब अम्मी को इतना कॉन्फिडेंस है कि कहीं नहीं गुम हो सकते, ठीक है। और हकीकत में भी ऐसा ही है कि नहीं गुम हो सकते। तो चलें अभी अम्मी स्टार्ट लेती है अपने खाने का और कैसे बनाती है फिर मैं आपको दिखाती हूँ। ये अम्मी ने प्याज डाल दिया है और इसके बाद अम्मी क्या डालेंगी वो भी मैं आपको बताती हूँ। घी और प्याज डाल दिए हैं और अभी हम प्याज को फ्राई करेंगे। और अम्मी ने प्याज जो है फ्राई करने शुरू कर दिए हैं। तो जैसे ही वो थोड़ा मतलब वहाँ तक पहुँचते हैं जहाँ तक हमने फ्राई रखने हैं तो फिर मैं आपको दिखाती हूँ। और उम्मीद है कि आप सबको ये अम्मी की रेसिपी पसंद आएगी। और जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करें। और thank you so much जी आपकी जो मेरे बहुत प्यारी मेरी बहनें जो कहती थी कि अम्मी खाना बनाती तो हमें बताएं कैसे बनाती है, तो ये देख लें आपकी अम्मियाँ भी या आपकी सास भी कभी कुछ बनाती होंगी। और अच्छा वाकई में अम्मियों के हाथ में बहुत टेस्ट होता है। हम जैसे भी खाने बना लेना, लेकिन जैसा खाना अम्मी बनाती है ना हमसे नहीं बनता, पता नहीं क्या मसला है। गैस बहुत स्लो है लेकिन अम्मी ने मच्छी भी पकानी है। तो देखो अम्मी कह रही कि मच्छी कहीं खुर ना जाए, लेकिन उम्मीद है कि सही पकेगी। गैस बहुत ही स्लो है और अभी अम्मी ने अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया और इसको भी थोड़ा सा फ्राई करेंगे। देखें जी मसाला ब्राउन हो गया और अभी अम्मी ने डाल दी मिर्चें और साथ में थोड़ा सा पानी डाल दिया है क्योंकि फिर मिर्चें जलेंगी नहीं, ठीक हो गया। और ये मसाले के अंदर मिर्चें भून लेंगे। देख लें आपने, हमने प्याज डाला है और अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है और कुछ भी नहीं। अभी मिर्चें डाली और अम्मी नमक डालना है और तो कुछ नहीं डालना है अम्मी, तेज़ ना कर लेना
ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਨਾ।
बस। अम्मी ने जो जितनी ज़रूरत थी ना डेढ़ चम्मच डाल दिया मिर्चों का। और अभी जो है अम्मी नमक डालने वाली हैं, तो ये क्या जी नमक, बस हाथ के साथ अम्मी ने ये देख लो अंदाजे से डाल दिया नमक बस। तो ये पूरा होगा, ये काम ज़्यादा नहीं होगा। मैं थोड़ा सा तेज़ खाती हूँ, मैं ऊपर से डाल लेती होती हूँ। <laughs> ये हमारा मसाला भुन जाएगा जैसे ही ऑयल ऊपर आएगा।
ਤੇਰੇ ਲਈ ਹੋਰ ਪਾ।
अम्मी और ना पाओ, तेज़ ना कर लेना फिर तुसी तो खाना ना। अम्मी कह रही है ले तेरे वास्ते और पा देनी है, मेरे वास्ते ना पाओ तुसी।
तो अब जो है इसके अंदर फ़िश जाएगी। तो ये जी मसाला हमारा भुन गया फाइनली। तो अभी जो है अम्मी उसमें फ़िश डाल रही हैं और फ़िश के जो कुछ इस तरह से पीस करवाए हुए हैं, ये देखें। और हमने ये फ़िश ऐसे फ्राई ही करनी है, मतलब शोरबे वोरबे वाली नहीं बनानी, भून के बनानी है मसाले वाली। तो देखते हैं, आ, गैस बहुत स्लो है कि कामयाब होते हैं कि नहीं, कहीं मतलब खुरने का डर होता है, लेकिन अम्मी मेरी बहुत स्पर्ट है, अम्मी फ़िश को खुरने नहीं देगी, ये तो कन्फर्म है। तो चलें जी, रेडी होती तो फिर मैं आपको दिखाती हूँ। मुंह में अभी से पानी आ रहा है क्योंकि मच्छी बहुत मज़े की बनने वाली, जैसे बनेगी फटाफट मैंने एक बोटी खा लेनी है। कांटे निकाल निकल के एक बार मेरे गले में कांटा फंस गया था, डर मुझे बहुत लगता है, हॉस्पिटल जाके कांटा निकलवाना पड़ता। ओ छोटिया, ओ छोटिया इधर आ, छोटे छोटे मेले टीमू किधर है? टीमू टीमू किधर है? टीमू नाराज ही रहता है भाई, टीमू बहुत तंग करने लग गया। अब अब मैंने टीमू को नहीं रखना, इसको मैंने लाहौर भेज देना, उधर अपनी मामा के पास ये रहे जाके, ठीक है नवीद? इसको लाहौर भेज देते हैं, ठीक है, मंगाते हैं अभी रेडी तो होने दो। अजीम जाना है लाहौर?
ਪਾਣੀ ਰਹਿਣ ਦੀ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਪਾਣੀ ਰੱਖ ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ ਮਸਾਲਾ ਜਿਹਾ ਮੈਨੂੰ।
ये देखो ये बड़ा लाहौर जाना है आपने? नहीं जाना तो फिर इधर आओ मेरी वीडियो में, आजो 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 आजो। मेरा बेटा है, किसका बेटा है? किसका बेटा है? किसका बेटा है बता दे, बता दे। ये मेरा बेटा नहीं है, मुझे नहीं पता किसका बेटा है। चलो मैंने इसको बुलाना ही नहीं है अब। जी थोड़ी सी फिश जो है मसालेदार होनी चाहिए, तो अम्मी ने हल्का सा पानी डाल दिया। ये देखें उसमें फिश डूबी भी नहीं है, तो ये देखते हैं अब मसाला कैसा बनता है। देखो ये दो चूहे क्या कर रहे हैं, एक टीमू चूहा है, ये जोरो डोगी है, और ये कौन सा कार्टून देख रहे हो आप? टीमू जी नहीं पता। ये देखो, ये देखो, मस्तियां देखो, ये साथ कैसे लेटा हुआ है। टीमू जी, ओए, ये लड़के देखो, यहाँ पर आने का, मुझे, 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 ये रहा, कहाँ, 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 ले लिया मैंने। ये देखें ये हमारी फिश बन के बिल्कुल रेडी होगी, कोई बोटियां नहीं टूटी। और अम्मी ने बर्तन रखे और यहाँ पर खाने वाले रेडी हैं। बच्चों को बहुत भूख लगी, उन्होंने रोटियां तंदूर से ये नान मंगवाए हैं, मैंने तो सादी रोटी मंगवाई और अभी हम फटाफट खाएंगे। ये देखें माशाल्लाह से हमारी फ़िश कितनी अच्छे से बन गई, ज़रा सी भी नहीं खुरी। और अभी मैं इसको खाऊंगी। आए मैं बड़ा दिल कर रहा है फटाफट खा जाऊँ। अभी मैं फ़िश चखती हूँ और आप सबको बताती हूँ, मेरे तो मुँह में पानी आ रहा है। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। हम्म, वाकई अम्मी खाना बनाती दिल करता है उंगलियां भी चाट जाओ, लेकिन अभी फ़िश बड़ी गर्म है। वो तो एक छोटा सा टुकड़ा था उसमें जो मैंने खा लिया फटाफट। बहुत मज़े की, खा के मिलूंगी आराम सुकून से। तो व्यूअर्स शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह खाना खाया, फ़िश बहुत मज़े की बनी थी और मेरी अम्मी बहुत मज़े का खाना बताती, क्योंकि ये हर इंसान के हाथ में टेस्ट होता है। खाना मैं भी बहुत मज़े का बनाती हूँ, लेकिन मेरी अम्मी को अपने ही हाथ का पसंद है और हमें तो अपनी अम्मी के हाथ का पसंद है, क्योंकि हम तो बचपन से ही अम्मी के हाथ का खाना खाते रहे, तो हमें तो आदत है अम्मी के हाथ का खाना खाने की। तो चलें अभी मेन टॉपिक की तरफ चलते हैं, जो आप सब काफ़ी देर से इंतज़ार कर रहे हो मेरे ख्याल में कि बेबो आंटी कब बताएगी, क्योंकि आप सब बहुत आप सबको इंटरेस्ट रहता है चौधरी साहब में, मुझ में क्यों नहीं? पहले मुझे बताओ, मैंने नाराज़ हो जाना, मैंने व्लॉग नहीं बनाने करने, मैंने उसके कहने पे तो नहीं छोड़े, तो अगर आप लोग ऐसे करो कि मेरे साथ तो फिर मैं छोड़ दूंगी, क्योंकि आजकल व्यूज़ भी अच्छे नहीं देते आप लोग, पता नहीं कहाँ मेरी ऑडियंस गायब हो गई है, या फिर काफ़ी देर तक मेरा चैनल वो जो टर्मिनेट हो गया था उसकी वजह से कोई वीडियोज़ नहीं आती रही, शायद उसकी वजह से किसी के पास नोटिफिकेशन नहीं पहुंचता, या उसकी वजह से मेरा चैनल डाउन हो गया है। और चैनल के ऊपर से बहुत सारे व्लॉग्स जो थे मैंने खुद अपनी मर्ज़ी से हटाए थे, जिनमें मुझे लगता था कि वाकई ही इनके अंदर बहुत ज़्यादा गाली गलोच है, और वो गाली गलोच भी हमेशा इसीलिए होती थी कि कोई सामने वाला देता था, इसलिए तो मैंने वो अपनी मर्ज़ी से हटाए थे, शायद उसकी वजह से चैनल थोड़ा डाउन हो गया। कोई बात नहीं, सेट हो जाएगा, मुझे उस चीज़ की कोई टेंशन नहीं। असल जो मेरी टेंशन थी वो अब मेरी टेंशन हल होने को जा रही है, वो मेरी टेंशन ख़त्म होने वाली, वो आप सब अच्छी <laughs> तरह से जानते हैं कि सबसे बड़ी टेंशन जो थी husband नाराज़ था। वैसे औरत से पूछो ना तो औरत कहती है कि मैं सबसे बड़ी टेंशन का मुकाबला कर लेती हूँ, सबसे बड़ी टेंशन झेल लेती हूँ, तो इससे बड़ी और टेंशन क्या हो सकती है husband से। <laughs> husband से यानी ये बहुत बड़ी टेंशन होती है, इसको झेलना, इसको संभालना, इसकी केयर करना। मुझे लगता है कि एक छोटे बच्चे से भी ज़्यादा इसकी केयर करनी पड़ती भी। मेरा तो ऐसा ही है, मुझे दूसरों का नहीं पता, मेरा तो ऐसा ही है, क्योंकि वो मतलब ज़्यादा वो केयर मेरी करता है, लेकिन कहीं कहीं मुझे उसकी केयर करनी पड़ती है, तो तब मुझे लगता है कि husband संभालना जो है ना बहुत मुश्किल है। और लगता है कि सबसे जितनी मर्जी बड़ी बीमारी आ जाए इंसान उसको बर्दाश्त कर लेता होगा, और जब ये बीमारी सर पे आती है ना, यानी जब ये नाराज़ होते हैं, जब ये छोड़ के चले जाते हैं, या कुछ लोग होते हैं वो अपनी मिसेस को घर से निकाल देते हैं। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह चौधरी साहब उनमें से नहीं है कि हम हमें उन्होंने कभी घर से नहीं निकाला, हम अपनी मर्ज़ी से ही अपने घर में ही रहते हैं, बेशक जितनी भी लड़ाई हो जाए। और मैं उन औरतों में से भी नहीं हूँ कि जो अपना घर छोड़ के लड़ के चली जाती हैं, मैं भी अपने घर में ही रहती हूँ, मेरी भी यही आदत है, तो कहीं कहीं उनको मेरी ये आदत भी बहुत पसंद है। तो हर औरत को अपने ही घर में रहना चाहिए, अपना घर अपना ही होता है, ये ज़िंदगी का हिस्सा है। छोटी मोटी लड़ाई झगड़ा ये वो हो जाता है, लेकिन मेरा तो समझ लें कि मैं तो अपनी हर लाइफ की हर अपना दुख सुख आप सबके साथ शेयर करती हूँ। तो अगर आप में से किसी में भी कभी भी कोई गम कोई तकलीफ़ आए तो समझ लें कि इससे आप सीखें कि मेरे साथ कितना कुछ हुआ, husband ने मुझे क्या क्या नहीं बोला, क्या क्या नहीं किया, लेकिन फिर भी मैं अपने ही घर में रही। और आप में से भी कभी भी किसी का husband अगर कुछ बोलता है तो अपना घर छोड़ के मत जाएं। मियाँ बीवी की नाराज़गी थोड़ी देर की होती है और हमारी हमेशा ऐसी होती है, लेकिन अब बीच में कुछ ऐसी वजूहात थी जिसकी वजह से मैं भी काफ़ी गुस्से में थी और वो भी काफ़ी गुस्से में थे, तो इतना टाइम गुजर गया और अभी तक भी हमारा फुल कंप्रोमाइज़ नहीं हुआ।
वो आए थे और वो मुझे बता के गए, कुछ उनकी कोई बातें थी वो वो करके गए मेरे साथ, और कुछ वो बता के गए कि हमने कराची कब जाना है और उससे पहले क्या करना है और उसके बाद क्या करना है। तो उसने कहा कि मूड ना बनाना, मूड ठीक कर लो, ये कर लो, वो कर लो। फिलहाल तो मेरा मूड बना ही था उसके सामने। <laughs> सोच रहा होगा व्लॉग देखेगा, मैं नहीं मानी, हाँ मैं नहीं मानी, बिल्कुल भी नहीं मानी। तो मूड मेरा बना हुआ था, लेकिन मैं अंदर से खुश भी थी। और चौधरी साहब आप भी सुन लें, आपके सामने तो मैंने नहीं कहा कि मैं खुश थी, और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैं खुश थी कि आप आए, अच्छा किया आप आए, लेकिन अभी मैं मानी नहीं हूँ, ये मत सोचना कि मैं मान गई हूँ, अभी टाइम लगेगा थोड़ा सा और। तो आप सब भी मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि क्या करूँ, मान जाऊँ इतनी जल्दी? और ऐसे ही ऐसे मैं नहीं मानने वाली, मेरी जो रिक्वायरमेंट है वो पूरी करेंगे तब ही मैं मानूंगी, वरना ये है कि ठीक है ऊपर ऊपर से मैं उनसे बात करूंगी, वो घर आएंगे मैं बुला लूंगी, खाना दे दूंगी, उनको बिठाऊंगी, पानी चाय पिलाऊंगी, लेकिन वो जो दिल है ना वो फिर मेरा उनके साथ नहीं मिलेगा। तो अगर कंप्रोमाइज़ करो, दिल से ना करो तो कोई फ़ायदा नहीं है। तो मेरी एक ही रिक्वायरमेंट है चौधरी साहब, जो आज भी मैंने आपको बताई थी, वो आप मानोगे तो आपकी मेरी सुलह ही सुलह है, कोई नाराज़गी नहीं है, कोई कुछ नहीं है, मुझे आप पे कोई गिला शिकवा नहीं है किसी किस्म का भी। तो व्यूअर्स आप बताएं, ठीक है ना, क्योंकि उनको मेरे साथ एनिवर्सरी मनानी पड़ेगी, जो कि मैं अकेली मना चुकी हूँ, बस मेरी जिद है वो मेरे साथ मनाएंगे तो मैं राज़ी हो जाऊँगी, वरना कराची मुझे ले जाएं, जहाँ मर्जी ले जाएं, मैं उनके साथ जाऊँगी, लेकिन मैं रहूँगी नाराज़ ही। ये थी आज की बात। तो अब मैं देखती हूँ कि वो क्या करते हैं। मैंने भी आज उनको यही कहा था कि मेरे साथ एनिवर्सरी मनाओ, ठीक है, वरना मैं तो नाराज़ ही हूँ। लेकिन वो हंस रहे थे, काफ़ी सारी बातें जी थी, हंस मैं भी रही थी, लेकिन मैं मानी नहीं हूँ अभी तक। तो मेरा इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ जाके मुझे फॉलो कर लें। तो इसी के साथ मैं व्लॉग को एंड करूँगी। यही थी आज की मेरी और उनकी कहानी जो मैंने आप सबके साथ शेयर की। लेकिन मेरी और उनकी जैसे लड़ाई हुई थी ऐसे ही हमारा प्यार भी बहुत है। लेकिन आप में से कभी भी कोई अगर किसी भी वजह से लड़ाई हो जाती है तो उसको बढ़ाना मत, उसको जल्दी ही क्लोज कर लेना और घर छोड़ के भी ना जाना, क्योंकि कुछ लोगों में इतना प्यार नहीं होता तो वो बहुत सीरियस ले जाते हैं। हमारा भी मामला बहुत सीरियस था, लेकिन मैं हंसते खेलते अपना वक्त गुजारती रही और मैं ऐसे ही करती हूँ, मेरे साथ कुछ भी हो, कोई जैसे भी करे तो मैं अपना वक्त ऐसे गुजारती रहती हूँ और मैं अपनी जिम्मेदारियों का मुझे निभाना आता है। तो हर औरत ये नहीं कर सकती, लेकिन मुझे देख के आप लोग कुछ सीखें भी। आप लोगों को हिम्मत वाला होना चाहिए, हौसले वाला होना चाहिए, अपने बच्चों की केयर कर सको, अपने husband की, अपने घर की, अपनी फैमिली की। हर औरत ऐसी होनी चाहिए कि ताकि औरत औरत हो और लगे वो मर्द हो, वो औरत लगे वो मर्द, ताकि वो हर जगह पर किसी का भी मुकाबला कर सके।
औरत को इतनी हिम्मत वाली और इतनी बहादुर होना चाहिए। तो अगर आप नहीं कर सकते तो भाई मेरे जैसे वो जगह नहीं बनना, हाँ सुल्तान राही नहीं बनना, कहीं सुल्तान राही बन गए तो पता चले मेरे जो जीजा जी उन्होंने किक कराई हो। <laughs> सुल्तान राही नहीं बनना, सुल्तान राही सुल्तान राही था, ठीक है। तो ये छोटा सा मशवरा था कि घर कभी भी ना छोड़ के जाओ, घर पे ही रहो तो जाहिर बात है एक दूसरे को देखते दिखाते नोक झोंक में सुलह हो ही जाती है। और हम भी रहे दूर दूर, लेकिन चौधरी साहब नोक झोंक करते रहे, कभी मेरी बहन के फ़ोन पे कोई मैसेज देना, कभी भाई के फ़ोन पे कोई मैसेज देना, कभी किसी के कभी किसी के, तो इस तरह से मेरी और उनकी आपस में वहाँ पे छेड़खानी लगी रही। लेकिन मुझे ब्लॉक करके रखा, लेकिन अब अनब्लॉक कर दिया हुआ है। तो चलें, thank you so much Chaudhary साहब आपका, तो थैंक यू सो मच आप सबका भी व्यूअर्स जो देखते हैं, जो व्लॉग को पसंद करते हैं, मेरी गुफ्तगू को पसंद करते हैं। तो इंशाल्लाह अब तो वो साहब कहते हैं कि हाथी गुजर गया पूछल रह गई, अब पूछल अड़ी हुई यानी मैं अड़ी हुई एक बात पे, जैसे ही चौधरी साहब वो मेरी बात पूरी करेंगे तो हम दोनों आपको व्लॉग में नजर आएंगे। तो इसी के साथ मैं इजाज़त चाहूँगी। Thank you so much for watching, bye bye, अल्लाह हाफिज़।